एक तरफ भूपेश सरकार गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ के नारे के साथ विकास के कार्यों में पैसा पानी की तरह बहा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ कुछ नेता और जिम्मेदार सरकारी भवनों को जुए का अड्डा बना रखा है। यहाँ पर कोई अराजक तत्व नहीं, बल्कि कांग्रेस जिला पंचायत अध्यक्ष और भारतीय जनता पार्टी जिला पंचायत सदस्य के पति साथियों के संग महफिल जमाए बैठे हुए थे। ऐसा ही मामला सामने आया है जांजगीर चंपा से, जहां जिला पंचायत भवन के अध्यक्ष के ऑफिस में महफिल जमाए नेता पतियों का वीडियो वायरल हुआ है। इसमें साफ देखा जा सकता है कि किस तरह ऑफिस में बावन परियों का खेल चल रहा है। दरअसल बुधवार दोपहर को एक पत्रकार जिला पंचायत भवन में अध्यक्ष यनीता यश्वंत चंदा से मिलने पहुंचे। अध्यक्षा जी तो नहीं मिली, लेकिन कमरे में दाखिल होते ही सब हैरान रह गए। सामने ताश पत्तों के साथ जुए की महफिल जमी थी। इस महफिल को जमाए हुए थे अध्यक्षा जी के पति यश्वंत चंदा और सदस्य सुष्मिता सिंह के पति सुमित प्रताप सिंह। उनके साथ तीन अन्य लोग भी इस खेल में शामिल होकर हार जीत के लिए दाव लगा रहे थे। और पीछे बोर्ड पर लिखा था गढ़बो नवा छत्तीसगढ़। इस दौरान पत्रकार पहुंचे तो सभी कैमरे में कैद हो गया। इस पर जुआ खेल रहे लोगों ने सिर उठाकर देखा, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। वह फिर से अपने खेल में मस्त हो गए। इस पर एक पत्रकार ने उनसे कहा, बाइट दे दीजिए, लेकिन अध्यक्ष के पति टशन में रहे, पत्ते बांटते हुए बोले, नहीं देते जाइए, और फिर अपने खेल में लग गए। उनके पीछे ऑफिस का एक क्लर्क चुपचाप अपना काम करता रहा। ऐसा नहीं है यहाँ कोई पार्टी दोषी नहीं। इस महफिल में भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों पार्टियों से जुड़े लोग थे। खास बात यह है कि इसमें से ज्यादातर नेता नहीं, नेता पति थे। वहीं जिला पंचायत के कुछ सदस्यों ने कहा कि यहाँ यह रोज का काम है, लेकिन पहली बार कैमरे की नजर में आया है। यहाँ पर ऐसा चलता रहता है। इस मामले में बहुजन समाज पार्टी के समर्थित क्षेत्र क्रमांक जीरो दो के जिला पंचायत सदस्य लखनलाल साहू ने कहा कि ऐसे लोगों को सबक सिखाना जरूरी है। फिलहाल क्या सबक सिखाएंगे यह तो पता नहीं, लेकिन पत्नी के चुनाव जीतने के बाद पति जरूर अध्यक्ष और सदस्य बने उनकी सुविधाओं का अवैध तरीके से लाभ ले रहे हैं। मामला बुधवार का बताया जा रहा है। जिला पंचायत में सामान्य सभा की बैठक का आयोजन किया गया था। इसे बैठक के लिए अपनी अपनी निर्वाचित पत्नियों को लेकर ये नेता पहुंचे थे। आधिकारिक बैठक में ये नहीं जा सकते थे तो समय काटने के लिए अध्यक्ष के कमरे में महफिल जमा ली। जिला पंचायत अध्यक्ष यनीता यश्वंत चंदा पति यश्वंत चंदा और सदस्य सुष्मिता सिंह के पति सुमित प्रताप सिंह, इसके अलावा तीन अन्य साथी वहां मौजूद थे। इस पूरे मामले से जिला पंचायत के सी ई ओ गजेंद्र ठाकुर ने अनभिज्ञता जताई। उन्होंने कहा कि सुबह ग्यारह बजे से छह बजे तक सामान्य सभा की बैठक चल रही थी। अभी वहां से आया हूं, मुझे इस बारे में आप लोगों से ही जानकारी मिली है। मामले की जांच करा लेंगे, उसके बाद निर्णय लेंगे। Bureau report, public news.